तुमस्कार बोलता है हिमाचल देखरें आप और आज है 10 सुलाई 2022 हिमाचल विदेश की आज की सबस्तों वड़ी खबरें हम आपके रिलेकर आए अमेज सकीतर आप इस वीडियो को लाइक कर देज़ेगा चैनल पर नहीं जूड़े चैनल को आप सस्क्राइब जूर करें पेस है आज की सबस्तों वड़ी खबरें को लो में दाखले कल से ओनाइन में लेंगे प्रोस्पेक्टर्स किमाचल विदेश के कोल्जों में सोंबार से दाखले सुरू होगे हारे कोल्ज में आर्ट, साइंस और कॉमर्स विसी के लिए सीटों का बितरन भी कर दिया किया है वहीं संजूली, आरकेमबी और कॉर्सेरा कोल्ज की बात की जाए तो यहां पर आर्ट संकाय में सबसे ज़्यादा सीटे है एडमिनिसन के लिए छाटरों को इस वार दास दिन मिलेंगे, यानि 20 जुलाई तक छाटर एडमिनिसन ले सकते है उसके बाद कोल्जों में मैरे लिश्ट लगेगी, कोल्जों ने छाटरों की सुब्ध अके लिए प्रोस्पेक्टिस भी ओनलाइन कर दी है चाटर बैपसाइट से कोल्जों का पूरा ब्योरा ले सकते है एडमिन ने बनाई कारे योजना अगले सतर से समय फर गोसित होगे यूजी और पीजी के प्रिक्सा परिणाम प्रिक्सा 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 प्रि समय पर गोशित नहीं हो पा रहे हैं इसके लिए कई कदम उठाएगे लेकन आभी भी परिणाम समय पर नहीं आ रहे हैं सनात्त के अलावा सनात्कों तरस्तर के कोशिज के परिणाम समय पर गोशित नहीं होने से बिद्यार्तियों को परिशाने का सामना करना पड़ता है आप इस दिक्तत को दूर कहने के लिए बिस्ताले प्रसासन फिर से कारे उजना त्यार कहने के लिए जुट गया और इसके लिए कमेटी भी बनाई गी है इमाच्वदेश के 16,000 बेजली करमचारियों को पंजाब का बेतनमान बेजली बोर्ड ने पंजाब की तरज़ पर संसोदित बेतनमान लागू कर दिया है बेजली बोर्ड के सभी करमचारियों को पंजाब की तरज़ पर 2012 से भी तिलाब मिलना सुरू हो जाएंगे निदेश सिक मनल ने इस पस्ताब को मंजूर किया था इसके बाद आप बोर्ड ने इस पर अपनी मोह लगा दिया है बेजली बोर्ड करमचारियों को इस फैसले के बाद बड़ी रात मिलने वाली है बोर्ड करमचारी लंबे समय से पंजाब की तरज़ पर बेतनमान की अदाइगी की मांग कर रहे थे इसे लेकर पूरम में यूनियन ने बड़े स्तार पर प्रदर्सन का भी फैसला किया था फेलाल इस मांग को माली जाने के बाद करमचारियों को एरियर की बड़ी सोगात मिलने वाली है करमचारियों के लिए संसोधित बेतनमान पहले एक्तोबर 2022 से मिलेगा संसोधित बेतनमान का लाव दो साल के निमस सेवकाल के बाद मिलेगा संसोधित बेतनमान लागू होने के बाद करमचारियों का ग्रेट पे आप बढ़कर 10,900 से लेकर 34,820 रहेगा जबकि ग्रेट पे 3,400 होगा बेलेबोर प्रवंद ने एरियल को दो चारणों में देने का फैसरा लिया है ऐसे मैं इसे 50 विष्टी के अंतराल में भी वाज़ित किया जाएगा सेव सेजन से पहले बागवानों को जटका पैकिंग में इस्तेमाल होने वाले पेट्टे और ट्रे के दाम बढ़े किमाचल बोते इसमें सेव सेजन की सुरुआत के साथ ही बागवानों की समस्यां बरतियु न जजरा रही है सेव की पैकंग में इस्तेमाल होने वाले पैट्टे और ट्रे के दामों में बेतासा वड़ुत्री होगी है बीते सेजन के मकाबले सेव बागवानों को इस साल एक पेटिक रेने के लिए 1.500 से 2.00 रुपे अत्रिक्त खर्चा पड़ रहे है पहले क्रोना और फिर आर्टिक मंदी के माच घेड़े किसानों के सामने एक और वहयवय समस्या पैदा होगी है कि माचल में सेव का सेजन सूरू हो गया है पर दीस में इस वार सेव की बंपर फसल है लेकर अब सेव काटन पर जी एस्टिक का सलैब 6-12 फिस्टिक किया गया है जिसके बाद सेव की पैकिंग समगरी की केमतों में भूतरी होगी है सेरिखंड यात्रा में मास और सराव पर पावन दी 18 साल से काम सार से उपर वक्तों के जाने पर रोग सेरिखंड महादेव यात्रा करने के लिए इस रधालों को जिल परसासन के 11 दिस नदेशों का पालन करना होगा जिससे वाक्तों की सिरिखंड यात्रा सुलोब बनेगी परसासने स्रदालों को सिरिखंड यात्रा करवाने के लिए तैयारें पूरी कर ली है नबे के क्रीब पुलीस वास्ते और एस्टू के जवानों को तैनात कर दिये गया है यात्रा के दुरान मास और मदर्या पर पूरी तरशी प्रतिवन्द रहेगा एडियम कोलू पर सांतर सरकैक ने बताया कि सिर्खंड यात्रा 11 से 24 जुलाई तक होनी निश्चित हुई है पुरानी पैंसन की वाली को मंदी में रैली बारिस में भी हाके लिए डटेड़े प्रदीश वर के करमचारी पुरानी पैंसन की वाली को लेकर सानिवार को नई पैंसन स्कीम करमचारी मासंग की और से मंदी में पैंसन संकल्प रैली का योजन किया गया रैली की अधिक्सता मांसां के जिला देक्स लेख राजना की एस अब सुर्पर संगटन के परदीश अधिक्स प्रदीप ठाकुर मुक के रूप से उपस्तित रहे ये रैली भी पासा सदन में इकटा होने के बाद वहां से रैली के रूफ में सेरी मंच पर पहुंचे रैली में करमचारियों ने ढोलनगारों के साथ राजी सरकार से पुरानी पैंसन की वाली की मांग करने को लेकर जम करना रिवाजी की NPS कर्मियों की इसरेल के दुरान कर्मचारियों में भारी रोज देखने को मिला पूरा दिन पूरा सैथ पुरानी पैंसन वाली के नारों से गुंजा परदेफ ठाकों ने का है कि परदेश सरकार को जल्द से जल्द पैंसन वाल करनी चाहिए उन्होंने काया कि मुखेवंतरी जहराम ठाकों ने सवेदानिक पद पर बैठ कर करमचारियों से बदले की वावना से काम किया जो बिलकुल भी सही वात नहीं है उन्होंने चेताब नहीं दिए कि परानी पैंसन भाली की मांग को लेकर करमचारियों मानसुन सत्र के दुरान सेमला में परिवार के साथ जाएंगे अगर फिर भी करमचारियों की पैंसन भाल नहीं होती है तो इसका काम्याद जा सरकार को जुनाबों में भुक्तना पाड़ेगा हिवाचल के 11 जिलों में करोना संक्रमण के 189 नए पोश्टे मामले हिवाचल प्रदेश में भीते 24 गंटों के दुरान करोना के 189 नए करोना पोश्टे मामले आये संक्रमण में विलासपुर के 6,45 अमीर पूर साथ कांगड़ा 35 की 9,10 कुलू 8, मंडी 20, सिमला 22, सिर्मोर 4, 16,13 ब 9 के 9 मरीज सामिल है वहीं एक दिन के अंदर 18, मरीज स्वास्ट भी हुए है प्रदेश में आप क्रोना संक्रमण का को लाखड़ा 27,47, 445 पहुंच गिया है बातमान में 1101 क्रोना संक्रमण को उपचा चल रहे है प्रवेज के परवेज के लिए जारी किये प्रोस्पेक्टर्स इसके अमसार बीए बीकॉम प्राथम बर्स में प्रवेज के लिए प्रवेज प्रक्री अदात उलाई से सुरू होगी 20 जुलाई तक पूर्म जम अक्रवाली जास सकेंगे इसके बाद 21 जुलाई को पहरी मेरिट सूची जारी होगी और परवेश पाने वारे उमेद वारों को 22-25 जुलाई तक फिर जम अक्रवाली होगी इसके बाद 26 दुराय को सीटे खाले रहने पर दूसरी मेरिट सुची जारी कीज आएगी किमाचल के सबसे वड़े आस्ताल में रुक गे किड्नी स्टोन के उपरेशन मसीन खराब आईजेमसी में रोग्यों की सुवधा के लिए लगाएगी करीब सबाद 2 करोड की लिट्यो थेरपी मसीन खराब होगी है जिसके चलते मेरिज्यों को आपीजाई चेंडिगर का रूप करना पड़ रहे है आईजेमसी में किड्नी स्टोन के उपरेशन के लिए मसीन लगाएगी है मसीन से बिना चीर फार के किड्नी स्टोन का इलाज किया जाता है मसीन के खराब होने पर आईजेमसी परसासन पर सवाल उठने सुरू होगी है कि एतनी महिंगी मसीन खराब कैसे होगी सुत्रों के मताबक मुसीन का छोक जर्नरेटर पार्ट कराब हो गिया से लेजबियम से उप्रेशन किया जाता है से ऐस पार्ट से कृरियोю से 25.50 तक उप्रेसन करें की ग्रंटी होती है इस पार्ट की कोल केमत कैमत पॉप्स माख उपर रुपए आहंके जा रही है आलांकि आई जैनीच पर साथ न कंपनी को इस पार्ड को ठेक रवाने के लिए क्लिए है इमाच्पधेश के 19 लाँ किरा संकार्ट उपवाक्तेश को इस महने डिपो में सरसस और रिफाइट ने मिलेगा सरकार ने सरस और रिफाइट के टेंडर रद कर दिये कामपनियों के वीच प्रतिसपर्दा ना होने पर ये फैसरा लिया गया है सरकार ने खाद्या पूर्टी निगम को नए सीरे से टैंडर करने की निदेश दी है इस प्रक्रिय हमें 15 से 20 दिन का समय लगता है सरकार ने चेनी और नमक की सप्लाई का ओर्डर भी जारी कर दी है हर्यान सरकार की सोगर मिल हिमाचल के लिए चेनी की सप्लाई कर दी है आलाग अंदाज में मनाया जाएगा एच्प्यू का स्टापना दिवस हाफ्ते भर्चारे की गतिवीदिया हिमाचल में बार इसका कैर चोपाल में दास सेकंड में चार मनजिला लेकर और मुक्य वंदिया बावन जमिदोज दो दिन भारिवार इसके बाद सानिवार दुपैर साड़े वारा बजे मौसम साफ में नीव दसने से इमाचल देश के सिमला के चोपाल में चार मनजिल बावन दास सेकंड में जमिदोज हो गिया है बावन में दो बैंक एटियम एक बीर वार और एक डावा और नीचली मंजिल में लोगों के आवास थे नीचली मंजिल में बीर वार एक के एक करमचारी चंदन सर्मा को सीज से चटकने के बावन गिने का अंदिसा हुआ और उसने बार निकलका सूर मचाया डाबा माले किसन गाता और वार खड़े करने व्यक्ति विनोत पनाएक ने सूर मचाया उस सभी को निकाला चानमेंटों में पूरा बावनतास के पतो की तरह वरवरा कर गिर गया और मलवे के धेर में तब्दील हो गया गनिमत्रे की सब्ता के दूसरे सन्यवार की छोटे होने के चलते यूक और हिमाचल ग्रामिट बैंक में छोटी थी कुल्लू की गर्सा गाटी में फटा वादल बार से खेरतवा पूलक सतिग्रा पचास वेड़ वक्रियां वैई कुल्लू की गर्सा गाटी की पाले पंचायत की सिलगर में सन्यवाद उपैर वादल फरने से कुरला नाले में बैंकर वाड़ा आगी बार से क्रेप 25 किलोमेटर क्षेतर में अफरा तप भी मच गी नाले किनारे बस से लोगों ने भाग कर जान बचाई बार से मनिहार गाउं को जोडने वाला एक वैली ब्रीज और तेन पूलियां के लावा पचास वेड़ वक्रियां बैगी है बार से वान विवाकी संपदा को भी सबसे जादा नुक्सान हुए है चंबा के कोक्ति में भारी बार इससे मनवी सियात्रों के लिए बनाएगी पैदल पूलियां वैगी है कुसोली परवानु सट्क पर मसोबरा में एक नेजी विला के स्मेप पार्ट पंजाब नंबर के एक कार पर पत्त्र गेरी है 24 जुलाय को होगी बीकिए को प्रिक्स प्र प्रिक्स प्रिक्स के अपन हिनाएगे घर्न सलप मन्डी हमिरपूर के बनाएगी प्रिक्स में बैठेने वाले अमेदवार हो कैर्मेट कार ंक यह जुलाय कू जारी होगी इसके लावा उमीदवारों को ये भी सोचित किया गया है कि नए दिलिम में बने प्रिक्साकेंदर को रात कर दिया गया है यहां बने प्रिक्साकेंदर चंडिगर में सेफ्ट या मर्ज किया गया है नकली नोट बनाने के मामले में हर्याना पुलीस की हिमाचल में दविस सिम्ला से उठाये योबाग नकली नोट बनाने के मामले में सनलेप देक अरोपी को हर्याना क्राइम ब्रांच की पुलीस सिम्ला से उठाकर हर्याना लेगी है हरोपी का नाम नवरीन्थ बताय जा रहा है ये मंदीज लगे सुन्दनगर का रहने वाला है ये संजोली में किराय की कमरे में रह रहा था हर्याना क्राइम ब्रांच की पुलीस काफी दिनों से इसकी तरास कर ली थी पुलीस को जैसे इसका पता चलो तो उसने तुरां तर सिमला से उठा लिया और सीधे हर्याना लेगी कोल्जों का निरिक्षन करने के लिए नेशनल एसेस्मेंट एंड एक्रिडेंशल कौंसल नैक की टीम स्टमबर मां में हिमा चलाएगी इस तुरां टेम उन कोल्जों का दूरा करेगी जिन्होंने नैक से एक्रिडेंशल के लिए विदन की है टेम तेम आपड़नों के तैत उन कोल्जों में दी जारी सुबदाओं की जांच करेगी उसके बाद कोल्जों को नैक की और से ग्रेड दिया जाएगा पताया जा रहे कि प्रदेश में इस समय 15 कोल इस नैक से एक्रिडेशन लेने के लिए पात रहे इस में 3 कोल जो ने इस के लिए विदन भी कर दिया है